हेलो दोस्तों, सात मार्च को निफ्टी डाउन है, सेंसेक्स डाउन है और इसका सीधा कहीं ना कहीं जो रिलेशन है वो जियोपॉलिटिकल क्राइसिस जो कि यूक्रेन में, रशिया में वो हो रहा है उसकी वजह से है। तो क्या हो रहा है, हम पर ये कैसे इंपैक्ट कर रहा है, वो सब दोस्तों वीडियो में जानेंगे। लेकिन सबसे पहले देखिए, अगर मैं इस साल की बात करूं, 2022 की मैं बात करूं, जनवरी 1 से बात करूं, तो निफ्टी 10% नीचे है। एक अच्छा खासा करेक्शन आप देख सकते हैं निफ्टी में। जब हमने देखा 2021 में एक अच्छी खासी बुल रन थी, 2020 में मार्च का महीना ही था तब मार्केट गिरी थी, लेकिन उसके बाद से एक अच्छा खासा रिकवरी आया था, तो वो भी एक अच्छा साल था। लेकिन अभी 10% नीचे है। आप अलग-अलग स्टॉक्स को देख पा रहे होंगे, अलग-अलग सेक्टर से जो कि और ज्यादा गिरे हैं। कुछ ऑटो सेक्टर के स्टॉक है, कुछ बैंकिंग स्टॉक है जो चार चार पांच पांच परसेंट तक गिरे हुए हैं दोस्तों। अब यहां पर हमको समझना है जो रशिया का जो क्राइसिस है उसकी वजह से क्या हो रहा है। देखिए, लड़ाई तो वहां हो रही है, लेकिन अभी दुनिया भी इंटरकनेक्टेड है। अब यहां पर क्रूड का भाव हो गया है 130 डॉलर के ऊपर। अब यहां पर प्रॉब्लम कहां पर आ रही है, इंडिया जो है, हम लोग क्रूड का आयात करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, मतलब 85% हम तेल को इंपोर्ट करते हैं। तो बहुत हद तक अब जब हम इंपोर्ट कर रहे हैं तो हम सामने पैसे भी देते हैं, तो जो इंडिया का जो पैसा है वो बाहर जाता है, जो कि एक तरीके से जब आप बैलेंस ऑफ पेमेंट करते हैं, बैलेंस ऑफ ट्रेड करते हैं, तो हमारे लिए वो नेगेटिव हो जाता है। हमारे पास पैसा आए वो अच्छी बात है, लेकिन हमारे पास से पैसा जाए वो एक नेगेटिव बैलेंस हो जाता है। अब देखिए, क्रूड 70 डॉलर 80 डॉलर में हो तो भी पैसा जाएगा, लेकिन कम पैसा जाएगा, 130 डॉलर में ज्यादा पैसा जाएगा, तो ये एक बहुत बड़ा रिस्क हो जाता है। अब देखिए, यहां पर एक और चीज हुई है। अब दुनिया के जो दूसरे देश हैं ऐसी भी बात कर रहे हैं कि रशिया को बैन कर देंगे, वहां से हम ऑयल लेंगे ही नहीं। अगर वैसा नहीं लेते हैं तो दुनिया में आप देखिए 12% ऑयल जो है वो रशिया ही निर्यात करता है। नेचुरल गैस 17% रशिया ही निर्यात करता है। तो अचानक से रातों रात 10% जितना ऑयल जो कम हो रहा है वो पैदा नहीं होने वाला है। तो ये जो डिमांड और सप्लाई जो है वो गैप आने वाली है। मतलब डिमांड तो रहेगी ही, तेल की डिमांड उतनी ही रहने वाली है। आप, आप ऑफिस जाते हैं या फिर जो भी तेल के आपके यूज हैं, आपके यूज उतना ही होने वाले हैं, लेकिन सप्लाई उतनी नहीं हो पाएगी तो कैसे होगा। तो ये एक बहुत बड़ा इशू है और 130 डॉलर एक इंडिया के लिए बहुत ही अच्छा न्यूज नहीं है। 13 साल के हाई में ये क्रूड है। अब यहां पर जो इमीडिएट इंपैक्ट जो होगा वो होगा महंगाई। महंगाई के कुछ अलग-अलग आंकड़े हैं, जैसे 10% भी अगर तेल बढ़ता है तो महंगाई 40 से 45 बेसिस पॉइंट तक है। अभी आप देखेंगे इन्फ्लेशन के अलग-अलग आंकड़े पिछले कुछ सालों में इंडिया में बहुत हद तक कंट्रोल में रहे थे, 4 से 6% तक इन्फ्लेशन था, दाम नहीं बढ़ रहे थे। लेकिन अब बिल्कुल चांसेस हैं कि प्राइसेस बढ़े। और यहाँ पर इंडिया में अभी हम, मैं, मैंने पिछले वीडियोस में भी बहुत बार रिपीट किया है, फिर से रिपीट कर दूं, तैयारी करके रखिए, आपके जो पेट्रोल डीजल जो भी आपके टैंक है उसको भर के रखिए। ऑयल के प्राइसेस, पेट्रोल डीजल की कीमतें कभी भी बढ़ सकती है। अब देखिए प्राइसेस बढ़ेंगे तो उसकी वजह से जो कंपनियां हैं उनको मार्जिन प्रेशर आएंगे। अब ऑलरेडी कुछ कंपनियां कह रही हैं कि, क्योंकि देखिए अब समझ लीजिए कोई कंपनी कार बनाती है तो कार बनाने के लिए इंपॉर्टेंट चीज है मेटल्स, मेटल्स में स्टील हो गया, तो उनके भी प्राइसेस बढ़ रहे हैं, तो इनपुट कॉस्ट बढ़ रहा है, मार्जिन प्रेशर है। एफएमसीजी की कोई कंपनी है, अब एफएमसीजी की कंपनी क्या बनाती है, उनको बनाने के लिए क्रू, क्रूड ऑयल डेरिवेटिव्स हैं, जैसे पाम ऑयल है उसका जरूरत है, फ्रीट है, फ्रीट का उनका कॉस्ट है, तो उसके लिए भी पेट्रोल डीजल ही लगता है, तो वो कॉस्ट उनका बढ़ा, तो मार्जिन प्रेशर होंगे, तो वो लोग क्या करेंगे, वो लोग भी प्राइस बढ़ाएंगे। अभी भी हम लोग कुछ कुछ न्यूज में सुन रहे हैं ना कि एचयूएल ने प्राइस बढ़ा दिए, कुछ कंपनियां जैसे अमूल है उन्होंने दूध के प्राइस बढ़ा दिए। अब ये हेडलाइंस में आना शुरू हो गया है, अब ये आने शुरू हो गया है तो इंडिया में बहुत लोग हैं जिनकी डिस्पोजेबल इनकम, मतलब देखिए इंडिया में सब लोग लाख रुपया नहीं कमाते हैं या पचास साठ हजार रुपया नहीं कमाते हैं, तो जो लोग कम जिनकी इनकम है तो उनके ऊपर फर्क पड़ेगा और नेगेटिव फर्क पड़ेगा। तो ये एक चीज है। अब उन, वो उनके पास ज्यादा पैसा नहीं रहेगा खर्चा करने के लिए, तो फिर एक तरीके से ग्रोथ में भी इशू आ सकता है। तो ये एक इफेक्ट है। और इमीडिएट अगर आप देखेंगे कौन-कौन से स्टॉक्स आप देख सकते हैं और सेक्टर जिनको फर्क पड़ेगा, और यही स्टॉक्स आप देख रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा गिर रहे हैं, जैसे ऑटो सेक्टर गिर रहा है। ऑटो सेक्टर में हमने देखा जैसे स्टील के प्राइसेस अगर बढ़ जाते हैं तो रिस्क है। पेंट्स में आप देखिए, पेंट्स में एक बहुत बड़ा इनपुट कॉस्ट होता है क्रूड और क्रूड ऑयल डेरिवेटिव्स है, हम देख रहे हैं पेंट्स के प्राइस बिल्कुल गिर रहे हैं। एफएमसीजी जो मैंने बताया पाम ऑयल है, फिर पॉली, पॉलीथिलीन का उनका यूज होता है तो वहां पर प्रेशर आ रहा है। टायर है, टायर में भी क्रूड का यूज है। एविएशन, एविएशन बिना जहाज तो बिना क्रूड के या फिर जो ऑयल है उसके बिना चल ही नहीं सकता। तो ये सब चीजें हैं जिनकी वजह से इन सब कंपनियों पे प्रॉफिटेबिलिटी प्रेशर आ सकते हैं, क्वार्टर फोर में आ सकते हैं, उसके बाद भी आ सकते हैं, मार्जिन में प्रेशर आ सकते हैं, भले ही प्रॉफिट हो जाए लेकिन मार्जिन शायद ना कर पाए। तो ये सब कुछ चीजें हैं जो ऐसा लगता है जो मार्केट जो है उस हिसाब से रेडी हो रही है। उसके अलावा एफआईआईज भी सेल कर रहे हैं, क्योंकि एफआईआईज भी अभी थोड़ा स्टेबिलिटी चाहते हैं। एफआईआईज अभी जो अपनी यूएस की मार्केट है या फिर वहां पर थोड़ा स्टेबल रहना चाहते हैं, तो एफआईआई का प्रेशर है, तो उसकी वजह से आप देख सकते हैं कि बैंकिंग स्टॉक्स है, तो बैंकिंग स्टॉक्स में एक अच्छा खासा एफआईआई का भी, ये मैं कोई स्पेसिफिक स्टॉक नहीं बता रहा हूं, जनरली बता रहा हूं, तो वहां पर भी एफआईआईज हैं। जैसे एचडीएफसी लिमिटेड को आप ले लीजिए, 72% एफआईआई ओन करते हैं, तो उनको बेचना हो तो एफआईआईज को वही बेचना होगा, ठीक है ना। तो वो एक चीज हो रही है। तो ओवरऑल आप देख पा रहे हैं कि अच्छा खासा एक गिरावट जैसा माहौल है, अनसर्टेनिटी का माहौल है। लेकिन ये अनसर्टेनिटी हमने पहले भी देखी हुई है, 2020 मार्च में देखी हुई है, उससे पहले 2018 में भी देखी हुई है, 2013 में भी देखी हुई है, 2008 में भी देखी हुई है। एटलीस्ट मेरे जो एक्सपीरियंस है तो ये सब मैंने देखा हुआ है। क्रूड प्राइस हाई ये भी हमने देखा हुआ है। वॉर जैसी सिचुएशन हमने देखा था, जैसे वॉर तो हुआ नहीं था वैसे उसके जैसी सिचुएशन हमने देखी हुई है। यूएस के साथ अलग अलग कंट्रीज का इंगेजमेंट जैसे नॉर्थ कोरिया का हुआ है, रिसेंट में अफगानिस्तान हुआ है, तो ये सब, या इराक वाली जो सिचुएशन, तो वो सब हुआ हुआ है। तो अभी जितने जल्दी चीजें सामान्य हो जाए बहुत अच्छा है, वो तो हम एक्सपेक्ट करेंगे ही। लेकिन हम यहाँ पर इंडिया में एक जगह में बैठ के हम अपने लिए क्या कर सकते हैं, क्योंकि ये सब चीजें हमारे कंट्रोल में नहीं है। तेल का बढ़ना आपके हमारे कंट्रोल में नहीं है, लड़ाई हमारे आपके कंट्रोल में नहीं है, लेकिन हमारे आपके कंट्रोल में है एसेट एलोकेशन करना, अपने पैसों को। और ये मैं अपना पर्सनल बता रहा हूँ कि मेरा क्या फोकस रहेगा, एसेट एलोकेशन पर फोकस करना। एसेट एलोकेशन मतलब क्या है कि सौ रुपए है तो सौ रुपए में से सौ रुपए पूरे इक्विटी में नहीं डाल देना है, कुछ इक्विटी में भी रहेंगे, कुछ फिक्स्ड भी रहेंगे, कुछ गोल्ड जैसे जो जो कमोडिटी है वहां पर भी रहेंगे। इनफैक्ट आप देखिए गोल्ड बढ़ रहा है, कुछ रीट्स हैं, हाँ रीट्स पर मेरे वीडियोस आते ही रहते हैं, कुछ रीट्स पे रहेंगे। तो क्या होगा कि इंपैक्ट जो होगा वो कम होगा। समझ लीजिए पोर्टफोलियो पांच परसेंट गिरा है, अगर आपका ही पोर्टफोलियो अगर मार्केट पांच परसेंट या चार परसेंट गिर रही है, गिर रहा है, तो उसमें कुछ नया नहीं है, उसमें कुछ खराब भी नहीं लगाना है आपको कि मेरा भी पोर्टफोलियो चार परसेंट गिर गया, मार्केट चार परसेंट नीचे है या तीन परसेंट नीचे है। लेकिन अगर आपका पोर्टफोलियो मार्केट अगर तीन परसेंट नीचे है, आपका पोर्टफोलियो दस परसेंट पंद्रह परसेंट नीचे है, मेरे को स्टूडेंट ने कहा कि उनका पोर्टफोलियो और ज्यादा गिरा हुआ है, तो चिंता है। दूसरी चीज है लेवरेज नहीं लेना है। मेरा मतलब है आपने लोन लेके इन्वेस्टमेंट किया और जो चीज आपको पता नहीं है और आप इन्वेस्ट किए जा रहे हैं तो फिर बहुत ज्यादा रिस्क हो जाएगा। बाकी अपने कैरियर पर फोकस रखें, जॉब पर फोकस रखें। मुझे लगता है ऐसी स्थिति आती रही है, आती रहेंगी, लेकिन हम जो कंट्रोल कर सकते हैं वो अपना लाइफ का डिसिप्लिन, अपना एसेट एलोकेशन। उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी दोस्तों। आपके कीमती समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।